Students, good morning. Welcome to e-learning class. How are you? I think you are happy and healthy at your home. I am your Hindi teacher. Today we'll be discuss about your topic revision of December exam. आज हम हमने जो दिसंबर एग्ज़ाम में हमने पेपर सॉल्व किया था, आज हम उसको रिवीजन करेंगे। क्या आपने एग्ज़ाम में क्या क्या मिस्टेक की थी जिससे कि आपके मार्क्स कट हुए। अब आप उसको एक बार दोबारा से रिपीट करेंगे तो आपको रिवाइज भी हो जाएगा और आपको अपनी मिस्टेक का पता भी चल जाएगा कि आपने कहाँ पर क्या मिस्टेक की थी जिससे कि आपके मार्क्स कट हुए हैं। Okay students, let's start. First question is, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दो। सबसे पहला क्वेश्चन था कि उसमें आपको टेन क्वेश्चन दिए गए थे, तो आपको उन टेन क्वेश्चन के आंसर राइट करने थे। तो फर्स्ट क्वेश्चन था हमारा, ऊँट को क्या कहते हैं? जो ऊँट होता है, जो कैमल होता है, उसको हम क्या कहते हैं? तो इसका आंसर था, ऊँट को रेगिस्तान का जहाज कहते हैं। जो ऊँट होता है उसको रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। या आप सभी जानते हो कि ऊँट के जो पैर होते हैं वो गद्देदार होते हैं, जो रेत में धंसते नहीं हैं और वो रेत पर आसानी से चल सकता है, इसीलिए उसको ऊँट ऊँट को रेगिस्तान का जहाज कहते हैं। क्योंकि जो रेगिस्तान की जो रेत होती है वो बहुत गर्म होती है, जिस पे और व्हीकल चलने में प्रॉब्लम होती है, इसीलिए सभी लोग अपना छोटा काम करने के लिए ऊँट का प्रयोग करते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए। तो सेकंड क्वेश्चन इज़, राजकुमार ने पुरस्कार में क्या मांगा? जो राजकुमार था इस लेसन में उसने अपने फादर से पुरस्कार में क्या मांगा था? क्योंकि उसके पिताजी राजा थे और उनका बेटा था राजकुमार, तो उसने पुरस्कार में अपने फादर से मांगा था कि राजकुमार ने पुरस्कार में यह मांगा कि इन गरीब लोगों को छोड़ दो और इन्हें जाने की आज्ञा दो। क्योंकि जब वो खेल रहा था तब वहाँ पर गरीब लोग आए थे और अपनी मजबूरी और अपने दुख को आपस में डिस्कस कर रहे थे, तो उसने वहाँ पे सुन लिया था। तो उसने अपने मन में ठान लिया था कि मुझे इनके दुख को दूर करना है, और उसने अपने पिताजी से शर्त रखी कि अगर मैं तलवारबाजी सीख जाऊंगा तो मुझे क्या इनाम मिलेगा। तब वो कहते हैं कि जो तुम मांगोगे वो तुम्हें प्राइज़ में मिलेगा। तब उसके पिताजी जब वो जीत जाता है, तलवारबाजी सीख जाता है, तब उसके पिताजी उसको बोलते हैं कि राजकुमार ने उसे मांगने के लिए क्या मांगोगे, तो उसने उससे कहा कि मुझे ये चाहिए पुरस्कार में कि आप इन गरीब लोगों को छोड़ दो और आपने इनसे जो भी कुछ सामान लिया है वो उसे वापस कर दो और उन्हें यहाँ से जाने की आज्ञा दे दो।
नेक्स्ट क्वेश्चन इज़, एक दिन खरगोश के पीछे कौन पड़ गया? जो खरगोश था उसके पीछे कौन पड़ गया था? तो इस लेसन में आप जानते हो हमें यही शिक्षा मिलती है कि जो हमारा अच्छा समय होता है उस समय में तो हमारे बहुत सारे मित्र होते हैं, पर हमारे मुसीबत में जो हमें साथ देता है वही हमारा सच्चा मित्र होता है। परंतु मुसीबत में हमारे बहुत कम ही लोग होते हैं जो हमारा साथ देते हैं। तो इसका आंसर था, एक दिन खरगोश के पीछे कुछ जंगली कुत्ते पड़ गए। जो खरगोश था उसके पीछे कुछ जंगली कुत्ते पड़ जाते हैं। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गाय किस काम आती है? जो गाय होती है वो हमारे किस काम, तो इसका आंसर हमें लिखना था, गाय दूध देने के काम आती है। कई बच्चों ने लिख दिया था गाय पालतू पशु है, वो राइट है, पर इसका आंसर आपको ये देखना था कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। तो हमें यहाँ पे लिखना था गाय दूध देने के काम आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, परीक्षा कौन लेता है? तो जो हमारी परीक्षा होते हैं, जो हमारे एग्ज़ाम होते हैं, वो कौन लेते हैं? परीक्षा मास्टर जी लेते हैं। जो हमें पढ़ाता है, जो हमारे टीचर्स होते हैं, वही हमारी परीक्षा लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चे कहाँ खेल रहे थे? इस लेसन में जो स्कूल के जो बच्चे थे वो कहाँ पर खेल रहे थे? तो हमें यहाँ पे राइट करना था, बच्चे स्कूल के बाहर खेल रहे थे। कुत्ते से कौन जलता था? कुत्ते से गधा जलता था। तो इस लेसन में बताना था जो कुत्ता था वो तो घर की रखवाली करता था, बर्तनों की रक्षा करता था, परंतु जो गधा था वो उससे बहुत ही जलता था। रावत सिंह ने राम सिंह से क्या कहा? रावत सिंह ने राम सिंह से यह कहा कि मुझे तुम्हारी सहायता नहीं चाहिए, क्योंकि उसने ऐसा कहा था क्योंकि जो रावत सिंह था वो हमेशा राम सिंह का बुरा सोचता था और उसने हमेशा उसके लिए बुरा ही सोचा और बुरा ही उसके संग व्यवहार किया। और जब वो देखता है कि कोई भी मेरी मदद के लिए नहीं आया और केवल वही इंसान मेरी मदद के लिए आया है, तो उसको अपने ऊपर बहुत ही गिल्टी फील हुआ। तो उसने उससे कहा कि मुझे तुम्हारी सहायता नहीं चाहिए। वर्षा कहाँ पर अधिक होती है? जो बारिश होती है वो कहाँ पर ज़्यादा अधिक होती है? तो वर्षा वहाँ अधिक होती है जहाँ पर अधिक वृक्ष होते हैं। हम ये भी लिख सकते हैं कि अधिक वृक्ष वाले स्थानों पर वर्षा अधिक होती है। यह आपकी चॉइस है, आप कुछ भी लिख सकते हो। वर्षा वहाँ पर अधिक होती है जहाँ पर अधिक वृक्ष होते हैं, या आप ऐसे भी लिख सकते हो कि अधिक वृक्ष वाले स्थानों पर वर्षा अधिक होती है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था, राजा ने क्या निर्णय लिया? जो राजा थे उन्होंने क्या निर्णय लिया था? तो राजा ने झोपड़ी के मालिक को बुलवाने का निर्णय लिया। ये क्वेश्चन मोस्टली बच्चों ने रॉन्ग कर दिया था। उन्होंने लिख दिया था कि राजा ने झोपड़ी को तुड़वाने का निर्णय लिया, राजा ने झोपड़ी को यहीं रहने का निर्णय लिया। वो उस क्वेश्चन का आंसर था कि राजा ने मंत्री से क्या कहा। अगर ये क्वेश्चन आता कि राजा ने मंत्री से क्या कहा, तब आपको लिखना था कि राजा ने मंत्री से यह कहा कि झोपड़ी को यहीं रहने दो। परंतु हमारा क्वेश्चन है राजा ने क्या निर्णय लिया, तो हमें यहाँ पे राइट करना था राजा ने झोपड़ी के मालिक को बुलवाने का निर्णय लिया। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था शब्दार्थ। शब्दार्थ का मतलब आप सभी जानते हो कि शब्दों के अर्थ को शब्दार्थ कहते हैं, जिसमें नाम अलग होता है परंतु जो उनका अर्थ होता है वो सेम होता है। तो घरेलू, घरेलू मतलब घर का, जो हमारे घर में रहता है। ये भी बच्चों ने लिखा था घर में पाले जाने वाले या जो घर में पाले जाते हैं, जो पालतू पशु होते हैं, वो पालतू का मतलब था। अगर यहाँ पे पालतू होता तो आप लिखते घर में पाले जाने वाले, परंतु यहाँ पे लिखा घरेलू तो आपको लिखना था घर का। मित्र होता है दोस्त, जो हमारे फ्रेंड्स होते हैं। अंक होती है संख्या, जो डिजिट होती है। विशाल का मतलब होता है बड़ा, जिसका आकार बड़ा होता है। पुस्तक का मतलब होता है किताब, जो हमारे पढ़ने के काम आती है। सरल का मतलब होता है आसान, जिस जो इजी होता है। घमासान मतलब जोरों से। शुद्ध मतलब पवित्र। अहंकारी मतलब घमंडी। और भविष्य मतलब बाद में। ओके स्टूडेंट्स, इसके बाद हमारा नेक्स्ट है रिक्त स्थान भरो। रिक्त स्थान का मतलब होता है फिलअप्स। जो हमारे फिल इन द ब्लैंक्स होते हैं, इसमें आपको बॉक्स में वर्ड भी दिए गए थे, आपको उससे सिलेक्ट करके आपको लिखना था। मैंने यहाँ पे बॉक्स नहीं बनाया, डायरेक्ट आंसर लिख दिया। तो ये जो रेड पेन से लिखा हुआ ये आंसर है। निखिल ने वहाँ बहुत से खाली स्थान देखे। जब निखिल के जो अध्यापक थे वो उनको घुमाने के लिए ले गए थे तो वहाँ पर उन्होंने बहुत सारे वृक्ष मतलब पेड़ देखे थे। वह खाली स्थान में गए। वह कहाँ पे गए थे? वह कक्षा में गए थे। जब उनका लंच मतलब उनका रिसर्च फिनिश हो गया था तो वो सभी बच्चे अपनी क्लास में चले गए थे। गधा कुत्ते से बहुत खाली स्थान था। गधा कुत्ते से बहुत जलता था। बहुत तेज खाली स्थान चल रही थी तो बहुत तेज हवा चल रही थी। राजा की आंखों में हर्ष के खाली स्थान आ गए तो राजा की आंखों में हर्ष के अश्रु आ गए। अश्रु मतलब आंसू। तो ओके स्टूडेंट्स, ये हमारे क्वेश्चन पेपर के question number one two three complete हो चुके हैं। ये आपको अपनी फेयर नोटबुक में राइट करना है और समझना भी है कि आपने कहाँ पे क्या मिस्टेक की थी। Okay students, thank you.